नमस्कार मैरुपाली और आप देख रहे हैं JT News कॉंग्रेस अध्यक्षिम वलिकारजुन खडगे की ओर से एक खुद को अच्छूत बताये जाने के बाद असम के मुख्य मंत्री और भारते जनता पार्टी के वरिष्ट नेता हिमंत बिस्वाद सर्मा ने कताक्ष करते हुए राहुल गांधी को भी बीच मेला पेट लिया है खडगे की ओर से ये कहने पर कि कोई उनके हाथ की चाय भी नहीं पीता सर्मा ने कहा कि हो सकता है कि राहुल गांधी उनके साथ कभी चाय नहीं पीते हो उन्होंने कॉंग्रिस की पूर्वदिक्ष यानिकी राहुल गांधी को खडगे के साथ चाय पीते हुए तस्वीर जारी करने को भी कहा है आपको बता दे कि गुजरात में पार्टी के लिए प्रचार में जूटे हिमंत ने एहमदाबाद में न्यूजेंसी एनाई से कहा कि खडगे जी बोल रहे हैं कि कोई उनके हाथ की चाय नहीं पीता है हो सकता है कि राहूल गांदी जी अब तक उनके साथ चाय नहीं पीते खडगे जी के इस बयान पर राहूल जी को एक ट्विट करना चाहिए कि जिसमें वे खडगे जी के साथ चाय पी रहे हैं क्योंकि यह बहुत जरूरी है आपको यह भी बता दे कि रविवार गुजरात में प्रचार के दौरान एक जन्सभा में खडगे ने पी एम मोदी पर निशाना साथते हुए खुद को अच्छूद बताय था उन्होंने कहा था कि वह अच्छूद जाती से आते हैं और लोग उनके हाथ की चाय भी नहीं पीते खडगे ने आपको बता दे कि खडगे ने आखिरकार कहा क्या था आपके यानि कि मोदी जी जैसा आगमी जो हमेशा दावा करता है कि गरीब हूँ हम भी गरीब हैं हम तो गरीब से गरीब हैं हम तो अच्छूदों में आते हैं कम से कम तुम्हारी चाय तो कोई पीता है मेरी चाय भी नहीं कोई पीता है आज के हमारी इस खबर में बस इतना ही, आपके इस मुद्दे पर क्या रहा है हमें कॉमें एक कॉमेंट सेक्शन में अपनी राए में ना भूले, तमाम ऐसी खबरों से जुड़े देने के लिए देखते रहे हैं JT News, अगर आपने हमारे चैनल JT News को अब तक सब्सक्राइब किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं